आज हम बनारस की फेमस ट्रेडिशनल बनारसी चाट की रेसिपी लेकर आए हैं। बनारसी चाट का नाम तो आपने सुना ही होगा, बनारस की बहुत ही फेमस चाट है ये और खाने में इसका जो टेस्ट है ना बहुत ज़्यादा अमेजिंग होता है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर ट्राई करने के बाद पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए इस बनारसी चाट की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने जो है टमाटर लिया हुआ है। बनारसी चाट बनाने के लिए जो है अच्छे हमें लाल टमाटर की ज़रूरत होगी। तो ये देखिए यहाँ पे हमने टमाटर जो है एकदम अच्छे लाल लिए हुए हैं और टमाटर को हमने धुल लिया है। तो अब इसे हमें बारीक टुकड़ों में जो है कट कर लेना है। तो सारे टमाटर को हमने कट कर लिया हुआ है और यहाँ पे हमने जो है उबले हुए आलू लिए हैं। तो आलू का इस्तेमाल हमें टमाटर से कम करना है और इसका छिलका हमने हटा लिया है। तो सबसे पहले हम जो है शुगर सीरम तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए गैस पे हम चढ़ाते हैं एक पैन। अब डाल देते हैं एक कप चीनी। तो एक कप चीनी के लिए यहाँ पे हम डेढ़ गिलास पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं और इस शुगर सीरम को आप बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि जो बनारसी चाट होती है ना उसमें ये शुगर सीरम मेन होता है। तो यहाँ पे डालते हैं एक चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। अब इसको मिक्स करेंगे और हाई फ्लेम पे अच्छा इसमें बॉयल आने देंगे। इस शुगर सीरम को पकने में चार से पाँच मिनट का समय लग सकता है। तो हाई फ्लेम पे हमें इस शुगर सीरम को तैयार करना है। तो चलिए अब इसको हम चेक कर लेते हैं। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। तो जैसे शहद होता है ना, सेम वैसा ही हमें ये चाहिए होगा, एकदम हल्का सा चिपचिपा। तो इसे एक तार की चाशनी हमें नहीं बनानी है, तो ये एकदम परफेक्ट है। अब इसको हम गैस से उतार लेते हैं और उसके बाद हम गैस पे चढ़ाएंगे एक कढ़ाई। तो ये देखिए कढ़ाई को हमने चढ़ा दिया है और अब इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी, क्योंकि बनारसी चाट में देसी घी का बहुत ही अच्छी मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है। और घी गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और यहाँ पे हम डालते हैं हरी मिर्च। और हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक हमने डाला है। इसको हम कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेते हैं। आप चाहें तो आप इसमें अदरक के टुकड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और ये हमने थोड़ी सी हल्दी ली है। तो हल्दी की क्वांटिटी हमें बहुत ही थोड़ी रखनी है, सिर्फ कलर के लिए हमने इसमें डाला मसाले हैं।
है।
तो एक मिनट से ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना होगा। तो एक मिनट भूनने के बाद इसमें हम डाल देते हैं कटे हुए टमाटर को और गैस के फ्लेम को इस समय हमें मीडियम ही रखना है। मीडियम फ्लेम पे ही हमें टमाटर को पकाना है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच काला नमक। तो काले नमक का इस्तेमाल आप इसमें ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बनारसी चाट में काले नमक का फ्लेवर जो है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है। एक चम्मच सफ़ेद नमक। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद इसको हम ढक के दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। तो ये देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और टमाटर से काफ़ी ज़्यादा पानी भी रिलीज़ हुआ है। तो जब भी मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे ना तो अच्छा पानी इससे रिलीज़ होगा। हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो ज़्यादातर पानी सूख जाता है।
और ये जो हमने उबले हुए आलू लिए थे तो उसको इसी तरह हम हाथ से तोड़ते हुए इसमें डालेंगे। आलूओं को एकदम हमें मैश करके नहीं डालना है, इसके थोड़े से छोटे बड़े टुकड़े होने चाहिए। तो अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच चाट मसाला। तो चाट मसाला आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, मार्केट में ईजिली मिल जाता है। और यहाँ पे हमने लिया है आधा कप इमली का पानी। तो इमली को आप अच्छा बॉयल कर लें और हाथ से मसल के उसके पानी का इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। अगर इमली नहीं है तो आप इसकी जगह अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे एक कप पानी। एक कप पानी हमने इसमें डाला, इससे ज़्यादा हमें पानी नहीं डालना है। तो बस इसको मिक्स करें और दो मिनट के लिए हम इसको और पका लेते हैं। तो इसमें हमें पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। और एक चम्मच डाल देते हैं गरम मसाला। और यहाँ पे हमने एकदम बारीक जो है काजू को छोटे छोटे टुकड़ों में कर लिया है। काजू से ना बहुत ही बढ़िया इसका फ्लेवर आता है। तो जैसे हम शादी या पार्टी में खाते हैं ना, बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल एकदम वैसा ही इसका टेस्ट आता है। तो अब इसको हम मिक्स कर लेते हैं और एक मिनट के लिए हम इसको और पकाएंगे। एक मिनट हो चुका है, अब इसको हम चेक कर लेते हैं। तो अब इसको एक बार अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और उसके बाद इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया। धनिया डालने से इसका जो टेस्ट है ना, उसकी जो खुशबू है बहुत ही बढ़िया आती है। तो बस धनिया डालने के बाद इसको हम मिक्स करें और गैस के फ्लेम को हमने ऑफ कर दिया है। तो इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, देखने से ही आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा होगा। तो बनारसी जो चाट है ना, वो ज़्यादातर आपको जो है कुल्हड़ में ही सर्व की जाती है, जो मिट्टी के बर्तन होते हैं। तो आप चाहें तो आप इस तरह मिट्टी की जो कटोरी होती है वो ले सकते हैं, या इस तरह की आप पत्तल ले सकते हैं, या कुल्हड़ ले सकते हैं। वैसे जो बनारसी चाट होती है वो कुल्हड़ में ही सर्व की जाती है। तो चलिए इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो अगर आपके पास इस तरह के बर्तन नहीं हैं तो आप इसको किसी भी बर्तन में जो है सर्व कर सकते हैं। खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा। तो ये देखिए इसका टेक्सचर लग रहा है ना बहुत ज़्यादा अमेजिंग। यकीन मानिए ये बनारसी चाट ना खाने में आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो अब इसमें हम डाल देते हैं दो चम्मच देसी घी। बनारसी चाट में जो मेन होता है ना वो देसी घी होता है और शुगर सीरम होता है। तो अब इसमें डालेंगे हम शुगर सीरम, क्योंकि जो बनारसी चाट में देसी घी का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। और अब आप डाल देते हैं इसमें बारीक कटा हुआ प्याज। और ये हमने थोड़े से जो है पनीर के टुकड़े लिए हुए हैं, इसको भी डाल देते हैं। ये ऑप्शनल है लेकिन बहुत ही बढ़िया इसका फ्लेवर आता है। शादी या पार्टी में ज़्यादातर आपको पनीर के टुकड़े मिलेंगे बनारसी चाट में। तो ये देखिए आप इसको कुल्हड़ में सर्व कीजिए या किसी बर्तन में, खाने में ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग होता है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, है ना बहुत ज़्यादा अमेजिंग।